Hello guys, welcome to share Bazaar.
Good afternoon Harshita, good afternoon Anuj. देखिए, हम अगेन इस क्लोज में uh, कल के फैक्टर का बड़ा प्रेशर रहेगा, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि एग्जैक्टली इन स्टॉक्स पे आतुर होना है और इस इवेंट का प्रेशर रहेगा। मैं सिर्फ प्लेसमेंट का जिक्र कर रहा हूँ यहाँ पे Harshita, not exactly a buy call, जहाँ डेटा स्टॉक्स के हक में है। पहला स्टॉक मैं रखना चाहूँगा वो है, हम पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं कि मिड कैप बैंकिंग में अच्छे स्विंग है। एक बार आप फेडरल बैंक लेके आइए, फेडरल बैंक 18703 पर डे हाई पर, और ये अपना अब 10 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज काटने के बेहद नज़दीक। 25 लाख शेयर ओपन इंटरेस्ट में कम हुए हैं। कंप्लीट स्क्रीन पर अगर आप देखें, जो कहते हैं आई मीन शॉर्ट कवरिंग इसमें हो रही है, और पिछले सात ट्रेडिंग सेशन का जो बेस है वो एग्जैक्टली इसका hundred day exponential moving average है। एक ये हो गया, और दूसरा that's Chola finance. Chola finance screen पे लेके आइएगा। स्टैट्स के मुताबिक ये स्ट्रॉन्ग है। अभी अभी कुछ देर पहले इसने अपनी ऑल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी छुई, शॉर्ट कवरिंग स्क्रीन पे हो रही है। तो अभी के लिए मैं सिर्फ इन दो स्टॉक्स को पिक करूंगा on the long side. Anuj.
बिल्कुल, <clears throat> मैं सिर्फ दो स्टॉक्स की बात करके हर्षदा को टॉस करूंगा ट्रेंडिंग स्टॉक्स के लिए। सुबह सुबह खुलते ही जो क्विक सिंगल सजेस्ट हुआ था चैनल पर वो था संवर्धन मदरसन। एक बार वो स्टॉक देखते हैं। आई थिंक सारे टारगेट्स उसके हिट हुए संवर्धन मदरसन के, तो एक उस स्टॉक पर नज़र गई थी। जो डे हाई था वहाँ पर तो सारे टारगेट्स मीट हुए थे। ये गाबा सर की पिक थी हर्षदा सुबह सुबह। और आज सुबह मैंने एक स्टॉक स्पॉट किया था और उसके बाद सचिन से उस पर कॉल ली थी, वो था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, बीएसई का स्टॉक। और बीएसई पर हमारी बात कल भी हुई थी, कल या परसों, दो में से परसों हुई थी शायद ये बात हुई थी कि ये अब वो एनएसई का आईपीओ का जो एक आईपीओ का रास्ता क्लियर होने का एक इम्पैक्ट, रब ऑफ इम्पैक्ट जो मिलेगा, तो वो बीएसई वो वो भी वहाँ भी सारे टारगेट हुए। तैंतीस सौ चालीस रुपये पर आज सुबह इसको स्पॉट किया था और अब देखिए तैंतीस सौ पचास के करीब और अब करीब करीब अड़तीस सौ रुपये का भाव है यहाँ पर।
एकदम डे लो पर आपने पिक किया था इसे और अड़तीस सौ साठ के लेवल्स। तो दो स्टार परफॉर्मर्स आज के आपकी स्क्रीन पर आ गए हैं, लेकिन इस बाजार में कुछ स्टार परफॉर्मर्स के साथ कुछ ऐसे स्टॉक्स भी हैं जो थोड़े से डरावने साबित हो रहे हैं। आज की फॉल काफ़ी क्रूशियल है आईटी कंपनियों में और काफ़ी अग्रेसिव कट्स देखने को मिले। आप देखिए TCS, Tech Mahindra, HCL Tech, Infosys जैसे काउंटर्स तीन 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 से चार परसेंट नीचे, साढ़े तीन से चार परसेंट का नुकसान इन दिग्गजों में देखने को मिला है। तो मिड कैप्स में एम्फोसिस छह परसेंट नीचे, ओरेकल फाइनेंस आठ परसेंट का नॉक लेता हुआ। आ, दूसरी तरफ एलटीटीएस जैसे लूजर्स भी हैं। एबिट आज बीच में कुछ और मुनाफा वसूली दिखा रहा है, ये ऑफकोर्स आईटी कंपनी है नहीं। आ, दूसरे काउंटर जहां पर थोड़ा सा स्ट्रेंथ मिला है, सपोर्ट मिला है इस मार्केट को, NBFC, Shriram finance, Bajaj finance जैसे काउंटर्स, दिग्गज आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक, तो वही अनुज मेंशन कर रहे थे, अगर इनका साथ नहीं होता आईसीआईसीआई आपके एचडीएफसी बैंक का, तो वो Nifty IT की जो कट्स है 1500 पॉइंट का आ, की गिरावट काफी भारी पड़ती। संवर्धन अभी अभी हमने मेंशन किया, एमसीएक्स भी आप देखिए, बंधन बैंक, पीएफसी, ये दूसरे ट्रेड्स हैं जहां पर आज अच्छा खासा एक्शन बनता हुआ जरूर दिखाई दिया है। अब इस मार्केट को एक बड़े इवेंट से पहले।